नमस्कार, आप देख रहे हैं Raftaar, मैं हूं आपके साथ सौम्या। इस साल December महीने में कुछ अहम बदलाव होने वाले हैं जिनका असर आपकी जेब पर पड़ सकता है। तो चलिए जानते हैं इन बदलावों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं TRAI के नए नियमों के बारे में। TRAI यानी भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण अब एक नया नियम लागू करने जा रहा है। इस नियम के तहत 1 December 2025 से आपको फर्जी OTP और अनावश्यक मैसेज नहीं मिलेंगे। मतलब जो OTP message आपको बिना मांगे आते हैं वो अब नहीं आएंगे। TRAI ने ये कदम ट्रेसेबिलिटी यानी संदेशों की पहचान और ट्रैकिंग के लिए उठाया है। इससे आपको सिर्फ वैध और ज़रूरी संदेश ही मिलेंगे। अब ये नियम टेलीकॉम कंपनियों को 1 December से लागू करने होंगे, जिनमें जियो, एयरटेल, बीएसएनएल और वीआई शामिल हैं। ये कदम धोखाधड़ी को रोकने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अब बात करते हैं एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक के credit card के बारे में। 1 December से एसबीआई ने अपने credit card के नियमों में बदलाव करने का ऐलान किया है। 1 December 2024 से एसबीआई के 48 credit card अब डिजिटल गेमिंग प्लेटफॉर्म पर किए गए लेन देन पर रिवॉर्ड पॉइंट नहीं देंगे। इसके अलावा अगर आप पचास हजार रुपए से ज्यादा का यूटिलिटी बिल पे करते हैं तो उस पर एक प्रतिशत का अतिरिक्त चार्ज लगेगा। वहीं पचास हजार रुपए से कम के यूटिलिटी बिल पर कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं लगेगा। एसबीआई ने डिफेंस credit card को छोड़कर बाकी सभी अनसिक्योर्ड credit card पर अब तीन पॉइंट पिछहत्तर प्रतिशत का चार्ज लगाने का फैसला किया है। तो अगर आप एसबीआई का credit card इस्तेमाल करते हैं तो इन बदलावों का ध्यान रखें। अगला बदलाव एक्सिस बैंक के credit card में होगा। एक्सिस बैंक 20 December 2024 से कुछ नए शुल्क करने जा रहा है। अगर आप एक्सिस बैंक के credit card जैसे एटलस, सैमसंग या रिजर्व कार्ड से रिवॉर्ड पॉइंट्स को नकद में बदलेंगे तो आपको निन्यानवे रुपए का शुल्क और अठारह प्रतिशत जीएसटी देना होगा। तो अगर आप इन क्रेडिट कार्ड्स का इस्तेमाल करते हैं तो इस नए शुल्क को ध्यान में रखें। अब बात करते हैं Lpg gas cylinder की कीमतों के बारे में। हर महीने की एक तारीख को गैस सिलेंडर की कीमतों में बदलाव होता है। एक November में तो किसी भी सिलेंडर की कीमत में कोई बदलाव नहीं हुआ, लेकिन अक्टूबर में कमर्शियल Lpgcylinderprice की कीमतों में अड़तालीस रुपए की बढ़ोतरी हुई थी। वहीं अगस्त और सितंबर में भी कमर्शियल Lpgcylinderprice की कीमतों में बढ़ोतरी हुई थी। तो December में भी कीमतों में बदलाव हो सकता है और इससे आपकी घरेलू और कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों पर असर पड़ेगा। ये थे December महीने में होने वाले कुछ अहम बदलाव। ऐसी ही और भी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें Raftaar.